प्रणाम जी सभी को राम राम आशा है सभी लोग कुशल मंगल हैं और सभी को सनातन धरम की जय जो एस्पाइरेंट्स की लगातार एक डिमांड थी कि जो एज रिलेक्सेशन दी जाए पिछले साल भी एज रिलेक्सेशन मिली थी लेकिन उसके बाद फिर से ये कहा गया था कि भई आपको एज के अंदर कोई रिलेक्सेशन नहीं मिलेगी लेकिन अब सरकार ने एक बार फिर से एस्पाइरेंट्स की बात सुनी है जो वो लगातार रिक्वेस्ट कर रहे थे अउनरेबल एल जी मनोस इनहा जी को उसके अंदर ये कहा गया है कि जो अब ओपन मेरिट है ओपन मेरिट में जो कैंडिडेट्स हैं उनके लिए जो एज रिलेक्सेशन है वो 35 साल रहेगी जो पहले भी रिलेक्सेशन मिली थी आज निकला है और इसके अंदर मैं आपको बता दूँ कि जो जमू कश्मीर कंबाइंड कंपिटिटिव एग्जाम्स के रूल्स 2018 के हैं उसके अंदर फिलहाल एज के अंदर रिलेक्सेशन दी गई है अमेंडमेंट की गई है ताकि जितने भी हमारे एस्पायरेंट्स हैं उनकी ये जो बात है उसे थोड़ा सा सुना जाए क्योंकि वो लगातार रिक्वेस्ट कर रहे थे गवर्मेंट से जमू कश्मीर की कि उन्हें एज रिलेक्सेशन दी जाए क्योंकि पिछली बार भी वन अन्रेबल एलजी सहाब ने उनकी बात सुनी है इसमें मैं एलजी मनोज सिनाजी का धन्यवाद करता हूं और मैं चाहता हूं कि जितने भी एस्पायरेंट्स हैं वो इस वीडियो को शेर करें और धन्यवाद भी करें एलजी सहाब का क्योंकि उन्होंने एक बार फिर से जो के अंदर relaxation है open merit candidates के लिए 35 years की है और reserve category और साथ में जो in-service candidates होते हैं उनके लिए 37 years है और physically challenged जो candidates होते हैं उनके लिए 38 years है ये LG सहाब ने order निकाला है मैं एक बार फिर से कहूँगा धन्यवाद LG सहाब और aspirants को भी कहूँगा वो भी LG सहाब को धन्यवाद करें देखते ने जेके मीडिया धन्यवाद राम राम सनातन धरम की जै